ओम शांति। आज 6 मई 2022 है। जैसे कल बाबा ने हमें अव्यक्त इशारों में बताया कि हम आत्माएं पहले से ही मरे पड़े हैं, तो डरना किस बात का। तो मरने के लिए किस गुण की या किस धारणा की आवश्यकता है, आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। लोग डरते हैं मरने से, और आप तो हैं ही पुरानी दुनिया से मरे हुए, तो मरे हुए को मरने से क्या डर लगेगा? आप तो हो ही ट्रस्टी, शरीर भी मेरा नहीं। लोगों को मरने का फिक्र होता है, चीजों का या परिवार का फिक्र होता है। आप तो हो ही ट्रस्टी, न्यारे हो। देह सहित किसी में भी लगाव ना हो, तब निर्भय रह सकेंगे। तो आज हमें बाबा ने बताया है ट्रस्टी रहने के बारे में। वास्तव में हम जब कहते हैं कि बाबा ये सब कुछ आपका, तो उसके अंदर हमारा तन मन धन ये तो हम काउंट करते ही हैं, लेकिन साथ साथ जन कि मेरे मित्र संबंधी भी वास्तव में बाबा के हैं, और साथ साथ हमारे साधन जिनको हम भले सेवा के लिए यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वो भी हमने बाबा को समर्पित किए हैं। और साथ साथ ये सब कुछ समर्पित करने की स्मृति भी हमें समर्पित करनी है बाबा पर। कई बारी हम कहते हैं हमने सब कुछ समर्पित कर दिया, तन मन धन से हम बाबा के बन गए, लेकिन याद रखते हैं, अपने मन के अंदर उस बात को नोट करके रखते हैं कि मैंने क्या क्या समर्पित किया है बाबा पर। ये भी ट्रस्टी बनना नहीं है। ट्रस्टी का अर्थ है ना कुछ मेरा था, ना अब कुछ है, और जो भी आगे मुझे प्राप्त हो रहा है वो सब कुछ भी बाबा का ही है। नहीं तो कई बारी हम पहले पुरानी दुनिया से मरते हैं, फिर से वो स्मृति जाग जाती है और फिर से जिंदा हो जाते हैं, और उसके बाद फिर से मरने का अभ्यास करते हैं। जो मर के जिंदा हो जाए उसको हम सभी आम बोलचाल में भूत कहते हैं। तो ट्रस्टी बन करके वो स्मृति रख करके फिर से पुरानी दुनिया में बुद्धि से चले जाना, ये हमें ट्रस्टी पने की ऊंच डिग्री से गिरा देता है। और जिस जिस चीज़ में हमारा लगाव बढ़ता है वहाँ वहाँ से भय उत्पन्न होता है। तो बाबा ने आज हमें कहा कि पूरा पक्का मरजीवा बनने के लिए ये ट्रस्टीपन ये न्यारापन केवल यही नहीं कि मैंने सब कुछ बाबा को दे दिया, लेकिन मेरा कुछ था ही नहीं जो मैंने बाबा को दिया, वो था ही बाबा का। तो इस स्मृति को अपने अंदर हम पूरी तरह से पक्का रखेंगे और ट्रस्टी बनते हुए निर्भयता के गुण को धारण करेंगे। ओम शांति।